है गाइज बहुत सब कैसे हैं सब लोग सो गाइज माइनेम इस अर्विन दरोडा आप मुझे देख रहे हैं विदान्तू चैनल पे और यह चल रहा है स्प्रिंट 12 जिसमें हम आप लोगों को बोर्ड एक्जाम के पॉर्ण वी से प्रिपरेशन करा रहे हैं ताकि आपके बोर्ड एक्जाम भी बहुत अच्छे जाएं तो चले गाइज आज की सेशन को स्टार्ट करते हैं इस डे नंबर 8 जिसमें हम लोग को और यहाँ पर डील क लिखना है वैसे ही आपको अंसर यहाँ पर दिये भी जाएंगे तो चले गाइस फड़ा फ़र से शुरू करते हैं इंफिसाइज आपको ऐसी करना है जैसे कि आपने प्रिविएस वीडियो में किया था लेकिन अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखें तो चैनल को जरूर विजिट करो वहाँ पर सॉलिट सेट सॉल्यूशन इलेक्ट्रो केमिस्ट्री चेमिकल कैनेटिक सरफेस केमिस्ट्री इसके अलवा पी ब्लोग के 15, 16, 17, 18 मेटलर्जी और दियानेफ ब्लोग के खतम हो चुके हैं ठीक है और आज हम लोग कर रहें के लिए क्लास्रूम विडियो के लिए इस एप को आप लोग डाउनलोड करें यह आपको बहुत जादा हेल्प करेगा सो चलिए गाईस काम लोग कर लेते हैं जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है यहाँ पर सबसे उंचा जो ब्लॉक है बेसिकली वह ऐसे वन टै कर रहे हों तो वीए से एक ट्व ट्यूरे को ज्यादा फोकस करणने हैं कहले कि लिए chess i kes पी पेजिए लेकिन इनिम इन में से VSA type के questions पूचे जाते हैं ठीक है तो उस पे आप लोगों ध्यान रखना है last but not the least ये theory के एक table है जो आपको सीधे मदद करेगी अगर आप theory prefer करना चाहते हैं तो ये सारे के सारे topic all most आपके 12th के topic मैं डाल चुका हूँ और विंदरोडा के नाम से आप search करेए आपको सारे videos सारे topics मिल जाएंगे आपको tension लेना ही नहीं है so guys coordination number यहाँ पर लिखा हुआ है hybridization यहाँ लिखिए geometry और examples दिये हुआ है ये table आपको बहुत मदद करेगा इसका screenshot ले लो और इसकी practice अच्छे से कर लेना जिसको पता नहीं है कि किस तरह से hybridization निकाली जाती है उसके भी videos में upload कर चुका हूँ coordination number के कुछ example मैं यहाँ पर भी कराऊंगा इसके लावा भी आपको मिल जाएंगे आप एक बार search ज़रूर करना so चलिए फड़ा फट से हम लोग questions को deal करते हैं पहला question बहुत easy है सवाल करिए when a coordination compound chromium Cl3.6H2 is mixed with AgNO3 2 moles of AgCl are precipitated per mole of the compound write the structural formula of the complex बहुत असान है जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है 2 moles of AgCl तब सोचो 2 moles of AgCl का मतलब 2 moles Ag plus और 2 moles Cl minus Ag plus तो AgNO3 देदेगा 2 moles Cl minus यह वो कौन देगा obviously यह वाला जो compound है वो देगा इसका मतलब यहाँ पर 2 Chloridine असानी से आपको मिल सकते हैं वो complex compound के बाहर है chromium का अगर आप देखें तो coordination number 6 होता है बड़ी common सी चीज है ठीक है coordination number का मतलब है कि कितने loan pair accept करता है तो chromium 6 loan pair accept करता है तो overall आपको 6 से उसको satisfy करना है answer कैसे लिखोगे बहुत असान है नीचे यहाँ पर mention किया हुआ है answer वैसे देखिए chromium ने क्या किया है basically यहाँ पर focus करेगा यहाँ पर सिर्फ यह देखिए chromium ने सिर्फ 1 chlorine से एक loan pair ले लिया और 5 H2O से aqua यहाँ पर molecule से उसने क्या किया basically 5 loan pair ले लिया total कितना हो गया 5 और 1 6 और 2 chlorine बाहर है ताकि यह जो 2 chlorine है प्रेसिपिटेशन में मदद कर सके एक water का molecule बच किया जिसको hydrated form में बाहर लिख दिया अगर आप इतना सा भी answer लिख के आ जाते हैं तो आपको 1 mark पूरा मिल जाएगा बच समझ समझ की बात है अगर आपने question समझ लिया तो answer कर देंगे question next देखते है what do you mean by denticity of a ligand आप से सवाल पूछा कि denticity का मतलब क्या होता है denticity का मतलब बहुत ही simple है कि कोई compound actual में कितने loan पे donate कर सकता है अगर 1 तो monodented, 2 तो di-dented ठीक है या फिर उसको by dented भी कहते है तो मतलब वो कितने loan पे donate कर सकता है कितनी site है उसके पास donate करने के लिए उसको हम लोग क्या बोलता है denticity कहते है example लिख सकते हैं आप वहाँ पर properly लिख सकते है the number of coordinating groups present in a ligand is called denticity of ligand example के तोर पे यहाँ पर by dented ligand का example दिया हो एथियन 1-2-diamine आप देखेंगे तो यहाँ दो नाइट रोजन है जिनके पास loan pairs है वो क्या कर सकते है actual में दो loan pair donate कर सकते है ठीक है तो यह by dented का example है इस तरह से अगर आप answer लिखते हो तो आपको full mark मिलेंगे अगला सवाल what is the meaning of ठीक है chill it effect यह बहुत important है chill it effect action में होता क्या है actually chill it effect monodented नहीं दिखाते है by dented ही दिखाते है उसको लिखना कैसे है जरा देखो when a dye or poly dented ligand uses its two or more donor atom to bind a single metal अब देखिए कोई एक central metal atom है मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कोई एक central metal atom है ठीक है और उस central metal atom की मदद की जा रही है कोई भी जैसे एन ले लो दो तरफ से मदद की जा रही है दो loan पर donate की जा रहे है तो actual में यहाँ पर अच्छी bonding है देखो दो तरफ से इसको गेरा जा रहा है तो इस तरह से जो complex compounds अगर बनते हैं जादा strong bonding बनाते है और वो जादा stable भी होते हैं लिखा भी आ हुआ है अगर उसने अपने दोनो डोनेटिंग जो sites है यूज करके metal को घेर लिया है तो इसको आप लोग चिलिट लिगेंड कहते है चिलिटिंग लिगेंड फ्रों more stable complexes than monodentidly बहुत important है और इसको चिलिटिंग effect कहते है बहुत important है इसको इस तरह से आपको answer करना था I hope आपको समझ में आ गया होगा नहीं आया तो एक बार फिर से पढ़िए और इसका screenshot ले लिजे अब next question write the Iopec name of the following बहुत पुछा जाता है सबसे पहले आपको ध्यान से देखना है कि actual में सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर complex part है इसका कोई ketanic और renanic part तो है नहीं उसमें भी आपको क्या करना है alphabet के हिसाब से जैसे amine और a chlorine है तो a पहले आता है तो tri amine ठीक है और फिर उसके बाद tri chlorido समझ में आता है और finally chromium इस तरह से इसको mention करना है और साथ में आपको यहाँ पर इनकी क्या mention करनी होती है आपको oxidation state भी chromium की mention करनी होती है तो देखो इसका नाम कैसे लिखा गया है देखे tri amine दिखरा है सब लोगों को tri amine tri chlorido जैसा कि मैंने आपसे कहा था chromium अब उसके बाद chromium का oxidation state निकाली है ammonia पर होता है 0 3 chloride ion है तो minus होगा तो obviously इस पर plus 3 होगा तो यहाँ पर 3 roman में आपको लिखना है clear हो गया so यह इस तरह से आपको इसका solution mention करना है फिर से एक question है मैं IOPEC वाले क्यों पूछ रहा हूँ ठीकि IOPEC के questions बहुत पूछे जाते है using the IOPEC norms write the systematic name of this again यहाँ पर आगर आप चाहिए ketanic part देखो चाहिए anionic part देखो दोनों के दोनों कैसे हैं दोनों के दोनों complex part है तो इसको भी लिखना असान है सबसे पहले ketanic part को लिखेंगे फिर anionic तो आप ज़रा focus करो hexamine cobalt ठीक है और फिर उसके बाद है आपके पास hexasinochromium नहीं लिखेंगा अब कैसे mention करेंगे वो देखो क्योंकि वो anionic part है तो 80 last में लगाया जाता है तो देखो किस तरह लिखोगे यह रहा hexamine cobalt उसकी क्या लिखोगे oxidation state उसके बाद hexasinochromate उसके oxidation state fortunately दोनों की oxidation state 3-3 है क्योंकि यह देखो आप निकालोगे कैसे 6CN है balance करना सीखो 6CN है जिसमे 6- का होगा clear होता है और इस तरह से आप इसको अब यह बहुत special है इनके oxidation state निकालने बड़े गजब के है और cobalt में focus करो दोनों को इस तरह से manage करो कि overall यहाँ पर जो oxidation state है वो एक दूसरे को balance कर सके इस तरह से आपको इसको manage करना है और मैं आप सब से कहता हूँ हाला कि बताने को बहुत easy है लेकिन at the same time आप सब लोग यहाँ पर 3-3 कैसा है उसको calculate करो खुद से क्योंकि आपको benefit होगा और मैं आपको एक चीज़ तो clear कर चुक हूँ क्योंकि यहाँ पर 6 sign हो है तो minus का 6 है chromium जब भी compound बनाता है तो plus 3 oxidation state दिखाता है हम पहले ही देखके आचुके है एक example में उसके हिसाब से आप उदर वाले का भी निकाल सकते हो इन भी oxidation state निकालने के लिए थोड़ा आपको क्या चाहिए थोड़ा आपको थोड़ा जो ions होते हैं उनकी metal ions उनकी knowledge होनी चाहिए कि किस तरह के compound वो form करते हैं चले अब आगे चलते है फड़ा फट से इनका ये example था जिसको मैं आपको बता चुका हूँ we have one more question what type of isomerism is shown by this complex यहाँ पर देखिए खास बात क्या है यहाँ पर आपने एक ऐसा यहाँ पर ligand लिए है जो कि embedent है embedent मतलब यह यह ऐसा है जो कि यहाँ से sulfur से भी donate कर सकता है और यहाँ से carbon से भी donate कर सकता है embedent है मतलब ही इसके बाद दो-दो site है तो अगर वो बदल दे ठीक है अपनी site तो यहाँ पर किस तरह का isomerism show करेगा ज़रा check करो the complex dish show the linkage क्योंकि link की change हो गया या तो आप SCN से करो गया clear हो गया link change कर सकते हो या फिर आप carbon से कर सकते हो क्योंकि यह embedent है तो यहाँ पर linkage isomerism यह show कर रहा है अब हम चलते हैं आगे we have one more question what type of isomerism is exhibited by the following यहाँ पर क्या हो सकता है तो यहाँ पर scene कुछ ऐसा है कि यहाँ पर ने को cobalt का 6 coordination number दिख रहा है क्योंकि पांच यह और एक ही है आप इसको अंदर ले जाके उसको भी भार ला सकते हो तो इसको बोलते हैं आइनाइशन isomerism अब देखिए हमने यही किया SO4 को और CL को आपस में interchange कर दो तो इसको हम लोग ionization isomerism बोलते हैं यह भी दोनों को देखे ज़रा ध्यान से तो इसका answer कैसे लिखो होगे वैसे cn मजो आपको दिखाए दे रहा है cn- वो बहुत ही जादा strong legend है जो की क्या कर देता है electrons की pairing कर देता है ठीक है तो यह भी one of the reason है लेकिन फिर भी अगर आप इसकी structure बनाओगे तो बड़ी असानी समझ में आएगा हला कि इस cancer आप यूँ भी लिख सकते हो देखो यहाँ पर क्या लिखा है nis2o6 plus is a high spin complex high spin complex का मतलब क्या होता है जरा समझ लो ठीक है वहाँ पर delta node की value small होती है मत्तब जो splitting होगी actual में वो उसमें gap जादा नहीं आएगा समझ में आता है while nicn4 यह low spin complexes बनाता है square planer वाले जिसके अंदर gap बहुत जादा होता है तो pairing हो जाती है और यह चीज तो आपने कहां पढ़ी है cft के अंदर पढ़ी है समझ में आता है तो इस तरह से आप इसका answer कर सकते हो बहुत जादा है तो electron उपर नहीं जा सकता और pairing हो जाएगी और अगर gap कम है तो electron उपर चला जाएगा और pairing नहीं होगी simple तो उसके वे से यहाँ पर चीज में mention करी गई है इसका screenshot टेल हो और आप असानी से answer लिख सकते हो at the same time यहाँ पर लिखा भी है क्योंकि gap बहुत जादा होते है तो dd transition होता ही नहीं है cn4 वाले के अंदर लेकिन इसमें होता है तो simple सा answer है तो आप इस तरह से आप इसको answer लिख सकते हो ठीक है इसका screenshot टेल हो जिसे आपको idea हो जाएगा चलिए आप 7 type का एक question ले लेते है why nicl4-2 paramagnetic while the nicn4-2 is diamagnetic इसका answer भी मैं दे चुका हूँ क्योंकि cn- जो ligand होता है वो बहुत ही जादा strong होता है और वो pairing कर देता अगर आपने cft द्यान से पढ़िए तो बहुत इजली आप इसका answer कर सकते हो जबकि यहाँ पर जो chloride है वो इतना strong ligand नहीं है तो वो pairing नहीं कर पाता है इस चीज़ को समझिए तो जब यह pairing नहीं कर पाता है इसका मतलब यह unpaid रहेंगे तो यह paramagnetic हो और यहाँ पर pairing हो जाती है तो यह diamagnetic हो simple है यहाँ पर tetrahidal के अंदर low spin complexes क्यों rarely observed है इस चीज़ को आपको answer करना और यह बहुत interesting है clear होता है अब इसके answer कैसे लिखोगे two mark के हैं पहला तो मैंने आपको बता दिया है यह आप उसको language में इस तरह से लिख सकते हो second special है in tetrahidal complex compounds ठीक है entity formation the d orbital splitting is smaller मज़े की बात है कि tetrahidal के अंदर क्या होता है basically d orbital की जो splitting है वो बहुत ही ज़्यादा small होती है ठीक है splitting मतलब gap कम होगा इसका मतलब क्या होगा the orbital splitting energies are not sufficient large to force pairing of pairing and therefore low spin configuration are rarely observed you have to answer like this clear होगा है सब लोगों को so अगर आप यह लिखके आते हैं तो आपके 1 mark पक्या overall 2 mark का question है उपर के लिए 1 और नीचे के लिए 1 इस तरह से आपको answer लिखना था मैं वापस बता देता हूँ in tetrahidal coordination entities the entities formation the d orbital splitting is smaller समझ में आ गया consecutively the orbital splitting energies are not sufficiently large guys यह ध्यान रखना आपको clear होगा है तो इस तरह से आपको answer को मैं यहाँ पर mention करना है so guys यहाँ पर हमारे सारे के सारे questions कतम हो गए I hope guys आप लोगों को समझ में आया होगा कि हमें answer किस तरह से लिखना होता है इनके screenshot अच्छे से आप ले लिजेगा एक बार फिर से वीडियो को देखके तो चलिए guys अब अगली वीडियो मिलेंगे लेकिन उससे पहले फिर से मैं कहूंगा कि विदान्तू app आप जरूर डाउनलोड कर लो प्ले स्टोर से अपने doubt के लिए study material के लिए और जो भी वीडियो आपको required है उसके according आप इस app को search कर सकते हो इसके लागर आपको theory part cover करना है तो आप मुझे भी search कर सकते हो So चलिए guys अब अगली वीडियो मिलेंगे Thank you so much Thanks a lot